हे नमस्कार दोस्तों, विल्कम बेक टू गैजेट टू और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे MIUI 8 Samsung Galaxy Grand 2 में इंस्टाल कर सकते हैं सबसे मेले आपको एक रोम की जवरत पड़ेगी देखिए यह है वो रोम, आप डिस्क्रिशन में जाके इस रोम को डाउनलोड कर सकते हैं इंस्टाल करने के लिए आपको अपना मोबाईल पाउर आफ करना पड़ेगा और कस्टम रिकावरी में रिस्टार्ट करना पड़ेगा अगर आपके mobile में custom recovery install नहीं है तो मैं इसके पहले एक video बना चुका हूँ आप पहुज आके देख लीज़े और custom recovery install कर लीज़े देखिए ये custom recovery में boot होने लगा है उपर लिख के आ रहे है recovery mode ये boot boot होगा ये twrp recovery है बूट होने के बाद आपको सबसे पहले वाइप में जाना है और वाइप कर देना है दीखी वाइप हो रहा है प्रिय हो गया कि वाइप हो चुका है और अब बैक जाएए एडवांस वाइप में जाएए और सिस्टम डालवीक डाटा इंस्टर्नल स्टोरेज इन सब को भी वाइप कर दीजिए दैन रहे जहां रो में वह वाइप ना करें देखिए इसे ज्यादा 10 सेकंड लगेंगे और आप बैक जाएए इंस्टॉल पर क्लिक कीजिए और जहां आपने रोम रखिया है उसे इंस्टॉल कर लीजिए मैरे केस में माइक्रो एस्डी कार्ट में है शेयर इट फाइल्स और यह रही वह रोम अब इसे स्वाइप टू इनस्टॉल कर लीजिए यह देखिए इसे पास से 10 मीट लगेंगे इंस्टॉल होने में तो फेशन जबनाया रखें और एंस्टॉल हो रहा है देखिए और लीजे यह इंस्टॉल हो गया अब एक बार वाइब डाल जावी प्लिक कर दिजिए और सिस्टम को रिबूट कर दिजिए देखिए रिबूट हो रहा है और लीजे यह अपडेट होने लगा है रिबूट होने के बाद इसे भी पाच मिनिट लग सकते है और देखिए यह होने ही वाला है अपडेट पूरा और लीजे दोस्तों MIUI 8 आपके Samsung Galaxy Grand 2 में इंस्टॉल हो चुका है आप देख सकते हैं अब दोस्तों यह है MIUI 8 बिल्कुर शाओमी की तरह लॉक स्क्रीन देख लीजे आइकॉन्स पूरे शाओमी की तरह है यह देखिए सेटिंग नॉटिफिकेशन पैनल भी वैसा ही है फट्से लेते हैं इसमें कुन सा वड़ जाने है तो दोस्तों इसमें है 6.0.1 माश्मेलर MIUI 8 की उपर तो दोस्तों सस्क्राइब कर लिजी इस चैनल को और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए तो थैंक्यू दोस्तों बाए यह यह करके दिखाओ यह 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 करके दिखाओ यह यह